अस्सलाम औरेकुम फ्रेंड्स और वेलकम बैक टू मैं चैनल मेरा नाम है कासिम आप देख रहे हैं कासिम ट्यूट्स तो दोस्तों आज की फोटोशॉप की क्लास में हम सीखेंगे किस तरह से आप किसी भी पिक्चर का जो है वो बैकगराउंड रिमूफ कर सकते हैं विदिन पहले यहां पर मैंने एक पिक्चर ले ली है अब पिक्चर को आपने यहां से देखना है कि आपकी पिक्चर का लेयर जो है वो लॉक्ट ना हो इसको आपने यहां से अनलॉक करना है अनलॉक करने के बाद अब हमने क्या करनी है जी सिलेक्शन करनी है इस पिक्चर की जिस भ polygonal tool है magnetic lasso tool है इसी थरह जो है वह qader Cすlection tool है Magic aşशन टूल है लेकिन इन tools के अन्दर क्या होता है कि काफी time लग जाता है selection करते हुए तो हमने क्या करना है हमने इस process को capture करना है तो photoshop का जो नया version है 2019-2019 उसके अन्दर एक option आता है जिसको subject selection कहते हैं तो हमने क्या करना है हमने simply यहां पर आना है select पर select पर आने के बाद यहां पर आपको option नदर आएगा subject का इस पर हम click कर देंगे तो क्या होगा कि within few seconds AI के जरीए जो है हमारी picture के अंदर जो subject होगा वो automatically select हो जाएगा तो यहां पर इसको थोड़ी सी improvement की जरूरत है तो वह improvement हम manually करेंगे यहां पर हम आएंगे quick selection tool पर इसको select करेंगे अब इस area को मैंने minus करना है तो मैं alt key को press करूँगा और यहां से इसको मैं minus कर दूँगा ठीक है जी इसी तरह जहां जहां से जो है आपको आपकी पिक्चर को selection को adjustment की जरूरत है आपने उसको adjust कर लेना है ठीक जी इस पर आप जितना time लगाएंगे उतनी जो selection है वो आपकी perfect होगी लेकिन मैं आपको quickly यहां पर सिखा रहा हूँ अब आपको यहां पर एक option नजर आ रहा होगा layer mask का इसको आपने क्लिक करना है तो अब आप देखें कि within few seconds हमारी picture का जो background है वो easily remove हो चुका है और यह जैसे के मैंने कहा था सिर्फ दो clicks के अंदरा हम background को remove करेंगे तो वो दो clicks कौन से हैं पहले आपने select पर आना है subject को यहां से click करना है फिर उसके बाद आपने layer mask को click करना है तो आपकी picture का जो background है वो remove हो जाएगा अब इसको हम यहां से export करेंगे फाइल पर आएंगे और quick export aspng यहां पर desktop पर मैं इसको कर दूँगा तो अब हमारी picture जो है वो desktop पर आ जाएगी तो यह वला method जो है वो आप किसी भी picture के अंदर जो है apply कर सकते हैं और बहुत ही easy method है इसके इलावा जो है वो और भी method जो है वो background removal के आते हैं तो वो भी मैं आपको next video के अंदर जो है फिर उसके बाद जो है आप इस background को remove करेंगे तो आपकी picture जो है वो perfect हो जाएगी तो उमीद करता हूँ कि आपको आज की मेरी यह video पसंद आई होगी अगर video पसंद आई है तो video को like और channel को subscribe कर दें क्योंकि इस channel पर आपको जो है वो graphic designing, video editing, SEO, web designing और भी बहुत सारे courses जो हैं वो मिलने वाले हैं तो see you in the next video